अभी तक पिछले वीडियो में आपने जाना होगा कि remote viewing क्या टेक्निक है और इसको करने वाले जो दो साइकिक्स थे, उन्होंने क्या क्या देखा और उनका सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट्स कैसे CIA ने टेक ओवर कर लिया। उन दो साइकिक्स जो कि Ingo Swann और एक Pat Price थे, उनके साथ मिलकर कुछ ऐसी लोकेशन पे रिसर्च किया गया जो कि यूएसएसआर में लोकेटेड थे। उन लोकेशन को देखते हुए धीरे धीरे आगे जब एक्सपेरिमेंट्स में बढ़ते गए तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि उन्होंने ऐसा क्या देखा जो आपको हैरान कर देगा। क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ों को डिस्कवर किया जो कि अंडरग्राउंड थे, जो कि उनकी समझ के भी बाहर थे। उन्होंने जानने की कोशिश की, लेकिन उन्हें कुछ थोड़ा बहुत समझ में आया, लेकिन जो उन्होंने देखा वो सबको चौंका देगा। तो आइए इस वीडियो में चलते हैं। तो होता क्या है कि CIA जब अपने एक्सपेरिमेंट्स कर रहा था तो Pat Price को कुछ कोऑर्डिनेट्स दिए गए जो कि रशिया में लोकेटेड थे। अब उस जगह पे वो जब वो अपना remote viewing power use कर रहा था तो Pat Price की नज़र या फिर कहे उसका ध्यान किसी ऐसी जगह पे बार बार जा रहा था जो कि उसे लगा कि इस जगह को एक बार थोड़ा देखा जाए। तो वो जगह थी Mount Hayes in Alaska, USA. तो माउंट हेस एक ऐसा एरिया था जो कि सुनसान था। वो एरिया ये कह सकते हैं कि एक पहाड़ी इलाका है जहाँ पे काफ़ी बर्फ़ जमी हुई थी। बर्फ़ जमने के अलावा उसके आसपास किसी तरह का भी कोई रोड या फिर किसी तरह की कोई रिहाइश, सिविलाइजेशन या आसपास कोई लोग रहते नहीं थे। मतलब कि ये बिल्कुल ही लोगों की रीच से बाहर था। तो शुरू में काफ़ी शुरू में पैट ने देखा कि चलो इस चीज़ को वो इग्नोर किया। इग्नोर करने के बाद जब वो सेशन पूरा हुआ तो पैट ने फिर प्राइवेटली यानी अपने खुद से उस जगह को, लोकेशन को रिसर्च किया जो उसे बार बार उसका ध्यान जा रहा था। तो उसने देखा कि माउंट हेस के अंदर एक मैसिव बहुत ही बड़ा बेस है और वो बेस अंडरग्राउंड है। वहां पे कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी रखी हुई थी, कुछ इक्विपमेंट्स और कुछ ऐसी मशीनरी जिसके बारे में उसे कोई नॉलेज नहीं थी। तो वो ऑब्जर्व करता गया। तो उसने ऑब्जर्व करते हुए कुछ ऐसे प्राणी देखे जो कि कंप्लीटली एलियन थे। वो पतले और उनके हेड बहुत ही थोड़े से बड़े थे, एलोंगेटेड हेड्स। इसके अलावा पैट ने वहां पे यूएस मिलिट्री पर्सनल को भी देखा, यानी यूएस मिलिट्री के साथ मिलके कुछ एलियन साथ में काम कर रहे थे। उस जगह के बारे में अब तक किसी को पता नहीं था क्योंकि काफ़ी सीक्रेट काम होते हैं। तो आप समझते होंगे कि यार ये बातें शायद एक फैंटेसी बुक के लिए ठीक है, लेकिन अभी आप इसको स्टोरी मान के ही चलिए, क्योंकि इसका कोई पुख्ता सबूत हमारे पास नहीं है। मेन स्ट्रीम मीडिया आपको बताएगा नहीं। तो इससे वो Pat Price काफ़ी डर भी गए थे। तो पैट उस माउंटेन एरिया को छोड़ के वो अपने उस लोकेशन को उसने छोड़ दिया, यानी देखना उसने बंद कर दिया, क्योंकि उसे लगा, उसे थोड़ा डर भी लगा। तो दो दिन बाद वो फिर लास वेगास जाता है, किसी होटल में रुकता है तो उसे किसी ऐसे एनकाउंटर ऐसे आदमी से एनकाउंटर होता है जो उसे होटल लॉबी में मिलता है। अब ऐसे है जैसे कि होटल लॉबी में आप जा रहे हैं और आपसे कोई टकरा जाए, आपने उस व्यक्ति को ऑब्जर्व तो किया लेकिन आपने इग्नोर कर दिया। तो ऐसा ही उनके साथ हुआ कि कोई व्यक्ति उनसे आके टकरा गया। तो अचानक उस Pat Price को अपने पैरों में कोई दर्द महसूस हुआ। अगले दिन उसको पेट में बड़ा दर्द हुआ और उसी शाम उसकी बॉडी बिल्कुल लाइफलेस हो गई और वो अपने होटल रूम में he was dead, यानी मर चुका था। उसकी बॉडी को धीरे धीरे उसकी बॉडी को फिर जैसे लेने आए, जब किसी ने अलर्ट किया तो पुलिस वगैरह हॉस्पिटल वाले उसे लेने गए और उसको क्राइम सीन रखते हुए उसके बारे में इन्वेस्टिगेट किया, लेकिन किसकी बॉडी का ऑटोप्सी नहीं किया गया। बिना ऑटोप्सी के उसको डेथ डिक्लेयर कर दिया और ये कह दिया कि ये क्राइम नहीं है बल्कि ये हार्ट अटैक हुआ था। उस वक्त पैट की उम्र 56 थी और उसकी वाइफ ने भी नोटि नोटिस किया। उसकी वाइफ को फिर बाद में बताया गया और उसकी बॉडी को फिर बाद में एक जगह दफना दिया गया जो कि नॉर्थ हॉलीवुड में किसी अनमार्क्ड ग्रेव में है। तो कुछ दिनों बाद CIA के remote viewing programme फिर से स्टार्ट होते हैं। कुछ सालों बाद उस remote viewing के बारे में उसके प्रोजेक्ट को नाम दिया गया project grill flame grill flame और बाद में उसको नाम चेंज करके प्रोजेक्ट स्टारगेट कर दिया गया। अब इस तरह के प्रोजेक्ट के नाम रखते हैं, जब लोगों को थोड़ा बहुत लगता है कि चेंज करना है तो वो चेंज भी कर देते हैं। अब क्या होता है कि उसमें नए साइकिक्स जुड़ जाते हैं। उस दौरान 1980 में एक स्किप एट वाटर नाम का एक व्यक्ति है, जो कि एक ट्रेनिंग ऑफिसर भी रहा था अपने टाइम में। उसे रिटायरमेंट के बाद उसे फ्री कर दिया गया, लेकिन रिटायरमेंट के बाद उसके CIA ने अपने प्रोजेक्ट में एनरोल कर लिया। अब उसके पास कोई स्पेशल क्वालिटी रही होगी। अब मतलब आप ये समझे कि शुरू में साइकिक्स Ingo Swann और एक Pat Price थे, उन्होंने कुछ लोगों को ट्रेन भी किया होगा। वो ट्रेनिंग उन्होंने ये भी जांच की होगी कि किसको अच्छे से उनके पास टेक्निक्स मौजूद होगी। किसी किसी तरह लगता है कि अगर आप भी चले जाएं तो आपको भी ऐसी आपको इस तरह का कुछ लिक्विड या कुछ किसी तरह का सब्सटेंस दिया जाएगा जो कि आपको एक डिफरेंट माइंड स्टेट में लेके जाएगा। डिफरेंट माइंड स्टेट में ले जाने के बाद आपको आंख बंद करके पेन और पेपर दिया दिया जाएगा। उसके बाद आपको कुछ कोऑर्डिनेट्स देंगे। उसी दौरान आप कुछ ऐसी चीज़ें फिर आपके लिए ईजी हो जाएगा देखना जो कि आप अलर्ट स्टेट में यानी कि जागृत अवस्था में नहीं देख सकते। तो समझ रहे हैं?
देखो, ये सब साइकिक फिनोमिना ना, ये पॉसिबल है। ये ऐसा नहीं कि कि हमारे पहुँच से बाहर है। ये आप भी कर सकते हैं, यानी कि अगर आप कहें तो आप में कुछ ऐसी चीज़ें छुपी हुई है जो आप एक्स आप प्रैक्टिस के थ्रू आप उसको डिसिप्लिन और प्रैक्टिस के थ्रू बाहर ला सकते हैं। तो यही हुआ, जो स्किप एट वाटर था, वो रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर था। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी रिक्रूट करना और ट्रेनिंग करना, यानी रिमोट व्यूवर्स को। तो एक दिन होता क्या है कि पेल्फ Hal Puthoff जो कि जिन्होंने Pat Price और Ingo Swann के साथ रिसर्च किया होता है स्टैनफोर्ड में, उस कॉलेज में उनके रिसर्च कह लो कि उन्होंने इनिशिएट किया होता है, वो इस सब प्रोग्राम के हेड होते हैं। तो उन्होंने देखा कि Pat Price के मरने के बाद और या मरने से पहले Pat Price ने कुछ चार फाइलें उनको दी थी, उनको सौंपी थी। उन चार फाइलों में ऐसा क्या था? तो एक फ़ाइल में तो ये था कि उन्होंने Mount Hayes, जो कि Alaska में है, वहाँ पे remote viewing के दौरान जो अंडरग्राउंड बेस देखा था, उसके बारे में जानकारी थी। बाकी तीन और फ़ाइल थी। उन तीन फाइलों में ऐसा क्या था? तो वो चार फाइलें क्या होता है, Hal Puthoff वो स्किप को दे देता है, जो कि नया remote viewer होता है, जो कि रिक्रूट किया गया है वो बाकी लोगों को ट्रेन करने में। तो स्किप्स काफ़ी एक्सपर्ट होता है इन मामलों में तो Hal Puthoff से वो फ़ाइल ले लेता है। फिर Hal Puthoff उन्हें बोलता है कि इस फ़ाइल में आपको देखने की ज़रूरत है। तो स्किप स्किप उन फाइलों को अच्छे से चेक करता है। उन फाइलों में देखने के बाद, समझने के बाद वो काफ़ी हैरान हो जाता है। तो ऐसे कुछ लोकेशन को बताता है कि उनमें से एक लोकेशन तो Mount Hayes Alaska में। इसके अलावा तीन और माउंटेन है, तीन और पहाड़ है जहाँ पे Underground Bases पाए गए हैं, जहाँ पे एलियंस रहते हैं और साथ साथ में इंसान भी उनके साथ काम करते हैं। ये सब जानकारी उनके लिए काफ़ी हैरान कर देने वाली थी, क्योंकि अब जितने भी रिमोट व्यूअर्स थे उन्होंने सोचा था कि हम जो है रिसर्च या remote viewing करेंगे केवल रशिया के स्पेसिफिक लोकेशन पे, लेकिन इसके अलावा उनको और भी चीज़ें ऐसी दिखती है जो कि बिल्कुल ही उनके प्रोजेक्ट से अलग होता है। तो उन्होंने उस चीज़ के लिए अलग से फिर एक रिसर्च करके उनको बाद में और जानकारी इकट्ठा करते हैं। तो उन्होंने काफ़ी चीज़ें देखी। अब जैसे बर्म्यूडा ट्रायंगल है, तो बर्म्यूडा ट्रायंगल में काफ़ी लोगों को पता है कि चीज़ें गायब हो जाती है। कोई भी अगर इंसान या शेप या प्लेन वगैरह जाए तो वो अचानक गायब हो जाती है। इसके अलावा ऐसे ट्रायंगल बहुत है दुनिया में जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते, जैसे कि नवाडा ट्रायंगल, जो कि अपने इसी फिनोमिना के लिए, मिस्ट्री के लिए काफ़ी जाना जाता है, जहाँ पे शिप्स, प्लेन और आदमी गायब हो जाते हैं। ऐसे एक ट्रायंगल है ड्रैगन ट्रायंगल जापान में, और एक है फोर्मोसा ट्रायंगल ताइवान में। इसके अलावा Alaska ट्रायंगल जो कि Mount Hayes के आसपास ही है, तो वो भी इसी के लिए फेमस है। तो ऐसा बताते हैं कि Alaska ट्रायंगल में तो सोलह हज़ार नाइनटीन एटी एट से अब तक सोलह हज़ार लोग मिसिंग हुए हैं कि वहाँ चले गए और आज तक कभी वापस नहीं आए।
और जनरली ये एक रेट है जो कि काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि अगर अमेरिका में लोग गायब होते हैं अब तक तो उनमें से देखा गया कि लाख में से सात लोग गायब हैं, जो कि कभी उनका ट्रेस उनका पता ही लगता है वो कहाँ चले गए, जो कि एक नॉर्मल मतलब एक नॉर्मल रेट है। लेकिन Alaska में जो गायब हुए लोग थे, वो थे 173 out of one lakh people जो कि इस रेट से काफ़ी गुना, सौ गुना ज़्यादा है, जो कि काफ़ी डिफरेंट एक अटेंशन अपनी तरफ़ खींचता है। तो माउंट हेस जो है, वो अपने लिए मैग्नेटिक एनोमली के लिए जाना जाता है। बाकी इसके अलावा यूएफोलॉजिस्ट जो कि यूएफओ और एलियन को रिसर्च करते हैं, जो इंटरेस्ट दिखाते हैं, वो उनके लिए भी एक हॉटस्पॉट बना हुआ है। तो ऐसी काफ़ी साइटिंग्स वहाँ आसपास देखी जाती है। जैसे कि विटनेस बताते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट माउंटेन उस माउंटेन हेस के आसपास होवर कर रहा होता है, उड़ रहा होता है। यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट यूएफओ को बोलते हैं अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स और कुछ यूएफओस क्या होता है कि एकदम से आते और एकदम से हवा में गायब हो जाते हैं, जैसे पता नहीं कहाँ वो किस जगह चले गए। और कुछ बड़ी ही तेज़ी, बड़ी ही अनइमेजिनेबल स्पीड से आते हैं। और कुछ रिपोर्ट करते हैं कि कोई यूएफओ ऐसे ही आता है और जैसे पत्थर में टकराने वाला होता है, ऐसा लगता है कि जैसे पत्थर में टकराएगा, लेकिन वो पत्थर के अंदर से जाते हैं और अंदर के जाके एकदम मतलब पत्थर पे जाता है तो पता ही लगता है कि गया कहाँ। जैसे बिना कुछ ब्लास्ट हुए वो आराम से उस चीज़ को आर पार कर लेता है। जैसे सॉलिड रॉक में से निकल जाना, ये बड़ा ही उनके लिए अजीब होता है। तो काफ़ी लोगों ने विटनेस किया हुआ है। बाकी इन चीज़ों के लिए कोई ऐसा है नहीं, लेकिन एक चीज़ एक चीज़ मान्य है सभी दुनिया में कि यूएफओ ने लोगों ने यूएफओ देखा ही देखा है। उनको पता ही कुछ ना कुछ हो रहा है इस दुनिया में जो कि हमें नहीं बताया जाता मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं बताती। तो फिर अब वो जो माउंट हेस की तरफ़ रिसर्च होता है तो Pat Price ने वो सीक्रेट Alien Bases के बारे में बताया था। बाकी जो तीन और फ़ाइल थी, उनमें क्या था? तो उनमें से एक माउंट पेरिडिडो करके है स्पेन में, उसके बारे में था, जहाँ पे और इसके अलावा एक और माउंट इन इन्या इन्या ज्ञानी जिम्बाब्वे में, एक है माउंट जील इन ऑस्ट्रेलिया, यानी स्पेन, जिम्बाब्वे और ऑस्ट्रेलिया में भी इस तरह के पहाड़ों के नीचे बेसिस पाए गए हैं। सोचने वाली बात है कि पहाड़ों के नीचे ये ऐसे बेसिस क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि पहाड़ ऐसा क्या एक्ट करता है कि वो वहाँ से जो है अंडरग्राउंड बेसिस बनाए जा रहे हैं। यानी कि वो प्लेन एरियाज के नहीं अंडरग्राउंड में भी बना सकते हैं, लेकिन उन्होंने पहाड़ों को क्यों सिलेक्ट किया? अभी आप ये भी हैरान हो गए कि हमारे भारत में एक पहाड़ कहलाते माउंट कैलाश कैलाश पर्वत। और कैलाश पर्वत पे आज तक कोई चढ़ नहीं पाया। जिसने भी कोशिश की वहाँ से वह वापिस ही आए, खाली हाथ।
और उन्होंने वहाँ पे काफ़ी फिनोमिना देखा है, जैसे एजिंग होना, उनकी नेल्स बढ़ जाना अलग अलग तरीके की फिनोमिना। और इसी के नीचे अगर आपने लोगों ने समझने की कोशिश की लेकिन समझ नहीं आया काफ़ी लोग उसको यूएफओ हॉटस्पॉट भी मानते हैं। अब वो पहाड़ दिखने में बहुत अलग ही दिखता है। तो क्या हो सकता है कि वहाँ पे कोई अंडरग्राउंड बेस हो, जैसे बाकी पहाड़ों के नीचे पाए गए हैं। तो पहाड़ों को ही ऐसा क्यों टारगेट किया जाता है कि वहाँ पे अंडरग्राउंड बेसिस मिलते हैं? तो यही चीज़ जानने की कोशिश कर रहे थे वो जो स्किप थे। अब स्किप एटवाटर को फाइलों के बारे में पता था तो वो remote Viewing के दौरान वो इस चीज़ को और एक्सप्लोर नहीं कर सकते थे। क्यों? क्योंकि स्किप जो थे, स्किप एट वाटर उनको इन्फॉर्मेशन पहले से ही पता थी कि भाई ये चीज़ है इस पहाड़ों के नीचे और ये चीज़ मिलेगी। तो अगर remote Viewing करते तो उस दौरान ये चीज़ें उनको इंटरफेयर करती और उनको क्लियर पिक्चर नहीं मिलता। इसलिए उन्होंने एक और स्किल्ड remote viewer को हायर किया। अब एक और स्किल्ड remote viewer की कम्युनिटी बन गई थी। धीरे धीरे ये चीज़ें पास हो रही थी। वहाँ से बड़े बड़े एक्सपर्ट्स आ रहे थे। तो जोस, एक थे जोसेफ मैकमोनिगल, एक लेजेंडरी फिगर थे जो कि remote viewing community community में काफ़ी जाने पहचाने थे। और उन्होंने आर्मी और CIA के लिए भी काम किया था। इसके अलावा मिसिंग लोगों को ढूँढने में भी हेल्प करते थे। तो जोसेफ को सिलेक्ट किया स्किप ने, क्योंकि वो रिक्रूट करते थे और वो भी इस चीज़ों में एक्सपर्ट थे। तो फिर यही हुआ कि उन्होंने फिर कुछ कोऑर्डिनेट्स जो थे एक एनवलप में डाल के जोसेफ को दिए। तो जोसेफ ने वो कोऑर्डिनेट्स पढ़कर ये कंफर्म भी नहीं, ये ही कंफर्म किया कि हाँ वहाँ Underground Alien Bases है। इसके अलावा और भी जानकारी दी कि वहाँ वो क्या हो सकता है। अब इन चीज़ों को और गहराई में देखते गए तो जुलाई 28, 1982 एक डिफरेंट प्रोजेक्ट चलाया गया जिसमें स्किप एटवाटर ने जोसेफ को एक काफ़ी डिम लाइट एरिया में रूम में बिठा दिया। उसके हाथ में पेन और पेपर दिया गया, एक टेबल उनको दी गई, चेयर टेबल, और वहाँ पे बैठे उन्होंने कुछ प्रोटोकॉल को फॉलो करना होता है। उसके बाद वो उन्होंने अपना remote Viewing का प्रोसेस चालू कर दिया। तो स्किप ने उनको एक एनवलप दिया जिसमें कोऑर्डिनेट था 63 डिग्री 39 मिनट्स नॉर्थ और एक और था 146 डिग्री 45 मिनट्स वेस्ट। ये दोनों डिग्री मिलाकर एक एग्जैक्ट लोकेशन बताते हैं। तो इन एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ का था? ये एग्जैक्ट लोकेशन अगर आप गूगल पे या फिर किसी भी वेबसाइट पे जाके ये डालेंगे तो आपको मिलेगा माउंट हेस Alaska में। तो वही है, जॉन ने फिर अपनी आँखें बंद करी, थोड़ा रिलैक्स हुआ और इसको इस कोऑर्डिनेट्स को लेकर उन्होंने थोड़ा अपना remote viewing process start किया। तो उनके दिमाग में कुछ इमेजेस फॉर्म होती गई और उनको पेपर पे और पेन और पेपर पर डिपिक्ट करते रहे। जैसे कि उन्होंने दिखाया कि वहाँ पे पानी है, अब पानी के अलावा लैंड है, आइस है और काफ़ी सारे माउंटेन रेंजेस है।
जो कि थाउज़ेंड ऑफ़ माइल्स तक काफ़ी बड़ी एरिया पे माइल्स तक एक्सटेंड होता है। जैसे कि हमारे वही माउंट कैलाश और उसके आसपास पहाड़। तो उन्होंने जहाँ पे वो टारगेट देखा था, जो कोऑर्डिनेट्स थे, उसको मार्क कर दिया कि इस जगह लोकेशन पे अवेलेबल है, जो कि काफ़ी डेजोलेट एरिया था, जो आसपास कोई भी सिविलाइजेशन किसी तरह का रहना आदमी या फिर जानवर दिखते, बहुत ही कम दिखते थे। तो उन्होंने फिर माउंट इसको डिस्क्राइब करना शुरू किया काफ़ी एक्यूरेटली तरीके से। तो जो उस चीज़ में और गहराई से चलते गए, उन्होंने क्या देखा वहाँ पे उस अंडरग्राउंड बेसिस में? उन्होंने देखा कि काफ़ी सारे ट्यूब्स बिछे हुए हैं, पाइप्स हैं, कुछ मेटेलिक पाइप्स भी हैं और काफ़ी कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स सामान है। इसके अलावा एक ग्रिड स्ट्रक्चर बिछा हुआ है। ग्रिड जो है ज़मीन के नीचे जैसे एक ग्रिड होता है ना कि हम जैसे मकान वगैरह बनाते हैं तो कुछ अपने जो ग्रिड्स होते हैं बिजली वगैरह के, वो मोस्टली लोग दीवारों में लगाते हैं। भारत में तो क्या होता है कि दीवारों पे बिजली की तारें बिछा देते हैं, दीवारों के अंदर ही होती है, लेकिन कोई विदेशों में क्या होता है, वो अंडरग्राउंड वायरिंग होती है। तो ये चीज़ है। तो उन्होंने देखा कि इसी तरह का एक ग्रिड पूरा बिछा हुआ है और उस ग्रिड में काफ़ी लो फ्रीक्वेंसी पे काम हो रहा है। तो जो ने अपने remote viewing एक्सपीरियंस में बताया कि उस डोम में, उस अंडरग्राउंड बेस में काफ़ी हाई अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होती है कि लेकिन काफ़ी लो फ्रीक्वेंसी लेवल पे। तो ये अनफेमिलियर टेक्नोलॉजी उसके लिए काफ़ी अजीब था। तो जैसे कि अब इन टेक्नोलॉजी को अगर समझाने की बात हो तो इनको कैसे समझाया जाएगा? अब जैसे कि अगर आदिवासियों के सामने हम कोई एक मशीन ला के खड़ी कर दें तो आदिवासी उसको किस तरह अपने लैंग्वेज में बताएँगे कि वो क्या चीज़ है? तो ऐसे ही उनको डिस्क्राइब करना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी काफ़ी हाईली एडवांस थी। तो उन्होंने देखा कि जब इस पूरे इक्विपमेंट्स को, टेक्नोलॉजी को तो कि जो कि सभी एक डोम के अंदर काफ़ी अच्छे से मतलब एक पूरे डोम के अंदर सिचुएटेड थे। ऊपर से एक पूरा डोम शेप्ड बेसमेंट था। उसके ऊपर एक पूरा ही एक एंटीना जैसा कुछ था और उस एंटीने से काफ़ी अमाउंट में एनर्जी रिलीज़ होती थी, जो कि कहाँ जाती थी? वो स्पेस में जाती थी। मतलब कि अगर जैसे अगर इसको देखा जाए तो अगर पूरी तरह समझा जाए पूरे इन इक्विपमेंट को और इन पूरी टेक्नोलॉजी को तो एक तरह से लगता था कि कुछ एनर्जी ये जनरेट करती है और उस एनर्जी जनरेट को कहीं किसी लोकेशन में, यानी किसी फॉर फॉर लोकेशन में स्पेस में, किसी प्लेनेट पे या किसी भी डायमेंशन पे उस एनर्जी को वहाँ भेजती है।
तो ऐसे समझिए कि एक एडवांस सिविलाइजेशन है, इस धरती की नहीं, किसी फॉर प्लेनेट की, और हमसे कई आगे है, जैसे कि टाइप थ्री टाइप फोर बताई जाती है। उनको अपने डेवलपमेंट में, उनको अपनी ग्रोथ में एनर्जी चाहिए होती है। तो एनर्जी वो कहाँ से माइन करे, कहाँ से लेके आए? तो उनको प्लेनेट एक्सप्लोर करना पड़ता होगा। और ऐसे प्लेनेट एक्सप्लोर करते करते उन्होंने शायद अर्थ को चुना होगा कि अर्थ पे उन्होंने लगा कि काफ़ी एनर्जी यहाँ मिल सकती है तो उन्होंने फ़ार्मिंग स्टार्ट कर दी। जैसे कि हम क्या करते हैं, हम डैम बनाते हैं। तो ऐसी ये ट्रांसमीटर इन्होंने कुछ टेक्नोलॉजी तो होगी। जैसे कि एक बार जो हमारे साइंटिस्ट थे, काफ़ी फ़ेमस साइंटिस्ट निकोला टेस्ला, जिसके नाम पे ये टेस्ला गाड़ी चलती है, जो ये एलन मस्क इनको बनाता है। तो टेस्ला ने ऐसी एनर्जी ऐसा एनर्जी प्रोड्यूस किया था from atmosphere from ground also यानी कि ज़मीन से भी एनर्जी निकाली जा सकती है और एटमॉस्फेयर से भी एनर्जी बना सकते हैं। वो फ्री एनर्जी उसने बनाई थी और उनको ट्रांसमिट किया था। यानी कि एक बार उन्होंने प्रदर्शन भी किया था पूरा इसको, अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे कि टेस्ला ने क्या दिखाया था। उसने क्या किया कि एक तरफ़ से अपने हाथ में बल्ब लिया और वो कहीं दूर जाके बैठ गया। उसने अचानक फिर कुछ ऐसी चीज़ करी, ऐसा कुछ बटन दबाया कि उसके हाथ में बल्ब बिना किसी कनेक्शन के, बिना किसी रोल के या किसी भी कंडक्टिंग मटेरियल के, बस हाथ में बिना हाथ में लेके वो बल्ब को एकदम जला दिया मतलब एकदम शाइन करने लगा और लोग इस इसे देख के हैरान भी हुए थे। वो इस तरह की एनर्जी को समझ गया था जो कि वो जानता था कि अगर हम फ्री एनर्जी सब लोगों में बांट देंगे तो ये कितना अच्छा रहेगा हमारी सिविलाइजेशन के लिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उसको दबा दिया गया। और इसके बहुत से कारण हैं, क्योंकि आपको अभी तक जो भी बताया जाता है वो इतना ही है कि हाँ मेन स्ट्रीम मीडिया आपको ये बताता है कि जो कि नाइन्टी परसेंट झूठ है। तो अब ऐसी ऐसी जो ने, जो कि अलग एक एक और remote viewer था जो, उन्होंने माउंट सील जो था ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ पे भी काफ़ी उन्होंने रिसर्च किया, remote viewing किया। उसमें भी वही सेम चीज़, एक डोम मिलता है, उसके नीचे एक ग्रिड मिलता है, एक बरिड मतलब काफ़ी ज़मीन के नीचे कोयल्स वगैरह कंडक्टिंग मटेरियल काफ़ी सारे वहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स के मिलते हैं, कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी होते हैं, एक तरह से एक कंट्रोल सेंटर भी होता है वहाँ पे, जो कि कोई ऑपरेट करता होगा। ऐसी वहाँ पे कोई एलियन तो दिखा नहीं, लेकिन वहाँ पे काफ़ी सारे इंसान दिखे। तो इसका मतलब कि इंसानों की नज़र में वो पहले से ही था, जो कि काफ़ी सीक्रेट ऑपरेशन चलाए जाते हैं। अभी जो भी मैं ये चीज़ बता रहा हूँ, आप उसे कहानी मान के समझिए, इसे मत मानिए कि यहाँ ये कुछ इसके अगेंस्ट में कोई पुख्ता सबूत है। तो ऐसे ही उन्होंने काफ़ी सारे मिलिट्री जो थे वहाँ मिलिट्री देखी, उनका प्रेजेंस वहाँ पे देखा, जो कि बड़े बड़े हेलीकॉप्टर्स में वो सामान वो पहुँचा रहे थे। तो यही सेम वो काम कर रहा था कि एनर्जी एमिट करता है स्पेस में और कुछ रिसीव भी करता है, तो कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन को रिसीव करता ही होगा और कुछ एनर्जी वो ट्रांसमिट करते होंगे। तो ये सब चलता ही है।
फिर वो देखता है कि हाँ फिर क्या करता है स्किप एट वाटर जो होता है तो स्किप वो एक टेलीपैथिक कम्युनिकेशन बनाने की कोशिश करता है उन लोगों के, उन एलियंस के जो उस डोम में, उस Underground Bases पे काम कर रहे होते हैं। तो जैसे कि Alaska में वो काम कर रहे होते हैं, उनके साथ कनेक्शन कर रहा होता है। और उनके साथ कनेक्शन के दौरान उनको थोड़ा स्टडी करने की कोशिश करता है कि वो किस तरह के नज़रिया रखते हैं इंसानों के प्रति। तो ऐसे ही उन्होंने एक दूसरा साइकिक यानी कि अपने extra sensory power ESP program में ऐसे कोई और साइकिक्स होते हैं जो माइंड रीड करते हैं। तो उनको हायर किया। उन्होंने देखा कि जब इन एलियंस को स्टडी किया, इनके ब्रेन वेव्स को पढ़ा, समझा तो उन्होंने जाना कि एलियंस हम इंसानों को एक तरह से साइंटिफिकली तौर पे इंटरेस्टिंग मानते हैं। वो हमारे में इंटरेस्ट तो रखते हैं, लेकिन एक केवल साइंटिफिक तौर पे, कोई एक इमोशनल तौर पे या फिर किसी तरह के रिलेशन उस पर नहीं है। जैसे कि कुछ बर्ड्स चिड़िया आसमान में उड़ रहे होते हैं, हम भी उनको देख के बस ठीक है, वो भी एक इस धरती के प्राणी है। तो उनको भी हम एक इसी धरती पर रहने वाले एक प्राणी ही है, जानवर ही है, एक तरह से उनको दिखते हैं, लेकिन थोड़े इंटेलिजेंट दिखते हैं बाकी जानवरों से। तो मैं जानवरों से, जानवरों की तरह ही मानते हैं, लेकिन इतना नहीं कि अपने लेवल पे मानते हैं कि हाँ। तो उनको कोई, पहली चीज़ तो कोई इंटरेस्ट नहीं है उन एलियंस को, हमारे पॉलिटिकल सिनेरियो क्या है, हमारे एनवायरनमेंट का क्या कंडीशन है। हाँ लेकिन वो इसको प्रोटेक्ट ज़रूर करते हैं। अगर ये जो अर्थ है ना, अगर आप देखेंगे, एक एलियन पॉइंट ऑफ़ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको डिस्ट्रॉय करना कोई नहीं चाहेगा। हाँ अब जैसे कि ये बड़े बड़े परमाणु बम बनाए गए हैं, अगर उनको रिलीज़ कर दिया जाता है तो वो ये एलियंस उनको तभी तुरंत वो कर देंगे, क्लोज कर देंगे, बंद कर देंगे, क्योंकि वो नहीं चाहेंगे कि ये प्लेनेट उनके लिए रिसोर्सफुल है। समझ रहे हो? हम अगर खुद को मार रहे होते हो, उनके लिए कोई यूज़ नहीं होता ये प्लेनेट तो हमें मरने दिया जाता, लेकिन हम उनके लिए यूज़फुल है। तो ऐसे ही है। तो ये बेसिस वगैरह सब बनाए गए हैं, कुछ एक ओशियन के नीचे भी मिले हैं, समुद्रों के नीचे भी पाए जाते हैं, और इसी तरह ये एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं और एक स्पेस में भेजे जाते हैं। हो, हो सकता है कि स्पेस में कोई और स्पेसशिप हो जहाँ से वो एनर्जी रिसीव करके फिर वो ट्रांसमिट करता हो या फिर कहीं ले जाता हो। तो अपने remote viewing में सब देखते हैं। तो ऐसे काफ़ी सेशन होते हैं, काफ़ी सारे remote viewing प्रोजेक्ट्स जो चलते रहते हैं। उसमें स्किप जो है, स्किप एट वाटर, उन्होंने एक कॉमन फिनोमेना देखा, काफ़ी कुछ कॉमन चीज़ें देखी, जैसे कि माउंटेन टॉप पे है वो सारे बेसिस माउंटेन टॉप के नीचे अंडरग्राउंड होलो माउंटेन है, बिल्कुल जैसे माउंटेन है वो बिल्कुल होलो है, खोखला है, तो समझ रहे हो। और वहाँ पे काम करने वाले लोग काफ़ी अनइमोशनल पतले एलियंस है, जो कि इनका सर काफ़ी बड़ा है, और उनको लगता है एक तरह से ये एलियंस भी एक तरह से यूँ कह सकते हो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो सकती है ऑर्गेनिकली, यानी कुछ क्लोन क्रिएट कर सकते हैं जो कि एक इमोशनली लेस इमोशनल होकर वो अपना काम पूरी तरह से एफिशिएंटली करे। तो ये सब देखा गया। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए स्किप ने काफ़ी कुछ लेक्चर में उन्होंने आगे चल के लेक्चर भी दिया और लेक्चर्स पे काफ़ी कुछ बताया भी। तो आइए आप शायद इंटरनेट पे सर्च करें तो आपको कुछ मिल सकता है। तो 2009 के बाद स्किप एटवाटर ने इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया, क्योंकि उनके पास फंड तो था नहीं एक। फंड उन्हें मिला नहीं कहीं से, क्योंकि ये ऐसे ऑपरेशन कर रहे थे जो कि काफ़ी सारे Underground Bases को एक्सपोज कर रहे थे। और अगर जो भी सीक्रेटली काम हो रहा है, जो टॉप सीक्रेट काम है, अगर वो एक्सपोज ऐसे ही होते रहे तो कौन फंड करना चाहेगा इस एक्सपेरिमेंट्स को, इस remote viewing के प्रोजेक्ट को? कोई भी नहीं। क्यों कौन, कोई नहीं चाहेगा कि हमारे चीज़ों को बाहर लोगों को पता लगे। तो इस चीज़ को देखते हुए उसको कभी, उनको कभी फंड नहीं मिला। तो धीरे धीरे इस प्रोजेक्ट को कोई फंड नहीं मिलने के बाद ये ऑलमोस्ट ही बंद हो गया। तो आज के लिए इतना ही। आपने अगर जितना भी समझा है वो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। अगर आपको कोई सवाल है तो वो भी पूछ सकते हैं। तो एक चीज़ तो जान लीजिए कि हम इस ब्रह्मांड में अकेले नहीं हैं। इसके अलावा बहुत से एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल्स है जो कि यहाँ पे आते और जाते रहते हैं। तो ये कहानी आपको एक तरह से कहानी लगेगी कि बस हाँ एंटरटेनिंग है, समझ लिया कोई साइंस फिक्शन है, लेकिन 90 परसेंट आप मतलब कि मन में कहीं ना कहीं आपको महसूस होता होगा कि हाँ ये सच भी हो सकता है। तो इस चैनल पे बने रहिए, क्योंकि आगे चल के कुछ और ही ऐसी चीज़ें मैं बताऊंगा जो आपको हैरान कर देगी।